हेलो फेंट्स, 27 जन्वरी के Current Faces में आप सभी का स्वागत है प्यारे दोस्तों इस Current Faces को सुरू करते हैं प्रसाद भारती ने किस देश के मेडिया प्राली करण के साथ समझाथा क्यापन पर हस्ताक्षर किया है किस राज्य में एक norovirus के दो मामले की पुष्टी की गई है तो यह केरला में norovirus की पुष्टी की गई है कौनसे फिल्म ऑसकर 2023 में documentary short subject category में nominated हुई है विश्प फिल्म has been nominated in the documentary short subject category at Oscar 2023 The Elephant Whisperer who will host the G20 working group meeting on environment and climate sustainability आपको पता है G20 की जो अलग-अलग meetings है जैसे business group की meeting गांधी नगर में हुई थी इसी तरीके से environment and climate change sustainability की meeting जो है वो बैंगलूरू में होगी ODI cricket में number one गेंदबाज कौन है who has become the number one baller in ODI cricket प्यारे दोस्तों आपका current affairs आपकर आप डेली नहीं देख पा रहे हो तो आपको description में डेली current affairs की playlist मिल जाएगे उस playlist से आप current affairs देख सकते हो regularly ठीक है बिना हिच्किचाहट बिना देरी की और और भी जो playlist है उसमें भी सारी वीडियोज आ चुकी है आपको देखना चाहिए तो मुहमत सिराज है अगला question है अधुलिक शिचाही प्रणाली वाली नारायन फूर लेफ्ट बैंक नहर का उद्गातन कहा किया गया मतलब कि ये लेफ्ट बैंक irrigation process के लिए ये system develop किया गया करनाटका में नारायन फूर ठीक है याद रखना है आपको कौन सा फाइड वर्ल्ड चैंपियंशिप 2023 की मेजवानी करेगा विस कंटेविल होस्ट फाइड वर्ल्ड चैंपियंशिप 2023 इस कजाकस्तान राइट किसे मेंस टीट्वंटी क्रिकेटर ऑफ ये 2022 नामित किया गया है सुर्यकुमार यादो किस राजी के मुखमंत्री ने 165 पसुची कित्सा एंबुलेंस की शुरुवात की आंद्र प्रदेश ठीक है 165 पसु एंबुलेंस ये एक अच्छी बात है कि वहां पे पसु के लिए एंब 6 दिवसी भारत पर ठीक है आपको ये ध्यान रखना है तो आज के लिए इतना ही हमारी पीट कुर्शी अगर आप जॉइन करना चाहते हो तो वाट्सअप में आमरे लिंक है वहां से आप जॉइन कर सकते हो तैंक्यू सो मच